जो गन्हा किसान है तो क्या उमीद करें कि समीम साहब मिनिस्टर वने तो क्या फायदा होगा चमपने पटाएंगे बताएंगे सारी बात आपको नहीं बताएंगे नमस्कार डॉक्टर समी महमद गन्ना मंत्री बिहार सरकार स्वक्त मेरे साथ है शर से श नहीं पहले भी मेरी बाट ची थूँ ही थी लेकिन अब वह एक मंत्री की हैसियत से उन्से हम बात कर रहें सब सब पहले बहुत बहुत आई आप मंतरी वनें चलिए बहुत बहुत इसके लिए मैरे चैनल को सुकरिया धनवाद सर और चंपारण के लिए बड़ा फेमस है क्या एजेंडस है क्या ब्लूप्रिंट कि मेरे बिकास हो इसका अभी मैने पद बार संब्लाहे है मैं समिक्षा कर रहा हूं जतना अच्छा हो सकेगा चंपारन के लिए होगा जैसे एक चीनी मिल की बात उठती हमों तिहारी में कि वो काफी बंद है या उसको लेकर काफी विवाद है कुछ इस तरह से होगा आगे पहले जो थे इसके बारे में आप कभी नहीं चला है हम डेली चलाते ब्रावर चलाते हम दिखा देंगे अभी हम लोग बतायां कि मैं समिक्षा कर रहा हूं समिक्षा के बाद जतना अच्छा हो सकेगा चंपारन के लिए खुशकबरी मिलेगी तो आपके बारे में भी बात होई और यह भी बात होई कि जो नई सरकार वनियों समाजबादी सरकार है और 20 लाख रोजगार की भी बात होई तो गन्ना जो है चंपारन के लिए रोजगार से भी जुड़ा हुआ एक बहुत बड़ा मुद्दा है इसको कैसे आप देखते है हमारे मानने मुख मंत्री जी एतिहासिक जगह से 15 अगस्त के दिन और मानने हमारे नेता उप मुख मंत्री तेज़सी परसा जाद हो ने बच्चा इंतजार करें तयारी करें लोग रोजगार देने के लिए तयार है आप जल्दी में हैं लेकिन सवाल सर का एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल जो है अपने ग्री छेतर में चलता है जहां यह जनता की सिवा करते हैं हम लोग वहां गए भी थे देखा भी था तो बड़ा एक मतलब प्रोफेशनल लेवल पर भी आप डॉक्टर है, मिनिस्टर भी है, कैसे मैनेज करेंगे सब ची? अलग उब्यवास्ता, मारे छोटे भाई मेस है, अपना कार्ज बार अपना करते रहते हैं दो पारण कर लोग गणन, मनेखासकर जो गणना किसान है, वो क्या उमीद करें कि समीम साहब मिनिस्टर बने हैं, तो क्या फायदा होетр है? बताँएंगे, बताएंगे, सारी बात आपको नहीं बताएंगे, बाकर किसान कोईंगे Thank you, thank you, thank you